हेलो बच्चों कैसे हो आप अच्छ हो ना व्यारे बच्चों तो आपको अपना ध्यान रखना है मास का इस्तमा ज़रूर करना है 20 सेंग वाश करना है और बहुत जाते से में शुशल डिस्टंजी का पालंगे करना है बच्चों हमने अगी तक छोटी-छोटी संख्यां के जो तुछ पत्थरों पर संख्या लिखी हुई है और इनके उपर 10-10 का जोड़ है यानि टीटू जो इक मेंड़क है वह हर जो पत्थर पर कूचता है तो वह 10 से पत्थर पर चलांग लगाता है तो 10 संख्या उसमें जोड़ने पर संख्या 10-10 के क्रम में आगे बढ़ जाती है तो हम इसे शुरू करेंगे देखो यहां पे इस पत्थर पर 28 है न और उससे पहले 10 है यानि इस पत्थर पर कौन से संख्या होनी चाहिए शुरू आती पत्थर पर कौन से संख्या होनी चाहिए यहां अगर 28 में से 10 आप घटा देते हो इस पत्थर की संख्या होनी चाहिए अठारा अगर अठारा के बाद दस्वे पत्थर पर कूदता है तो 28 हो जाता है इसी तरीके से 28 में जब दस्वे पत्थर पर कूदेगा तो 38 हुआ है इसी तरीके से बचों हमें फिर 10 को कितनी संख्या जोड़नी है अगर उसमें दस संख्या जोड़ दी जाए तो 48 हो जाता है कितना हो जाता है 48 इसी तरीके से फिर दसमें पत्थर पर वो खुड़ता है जैसे इस अगले पत्थर की संख्या होगी हमारी 58 48 में अगर हमने 10 जोड़ा है तो 58 हो जाता है इसी तरीके से आगे फिर दसमें पत्थर पर कूद रहा है 58 में 10 जोड़ने पर 68 होता है और फिर दसमें पत्थर पर कूदेगा तो होने हैं पर जमा का निशान लगाना है और कितना जोड़ना है तस तो इहां पर हमारे जो आखरी पथर है उसकी संख्या होगी हमारी 78 इस तरीके से जिन पथरों पर हमें संख्या नहीं प्राप्त थी नहीं मालुम थी तो संख्या हमें पता चली और हमें इसमें 10-10 का जोड़ी सीफा अच्छे से आपको समझ मैं आया है ना की संख्याँ में 10 के जोड़ के बाद वह संख्या अगली संख्या हमारी कौन से हो सकति है जैसे 10 के बाद 20-20 में 10-30 में दrike टीस में 10 गोड़ा 40 इसी तरीके से 10-10 की Nur ke संख्या के बाद हमारे वह संख्या आगे बढ़ती जाती है तो आपको यह अच्छे से समझ में आया होगा थैंक्ट्यू